और वो जीन्स वागेर अच्छी है क्या हुआ क्यों रो रही हो कौन हो तुम किसके साथ आई हो देखो डरों मत बताओ मुझे अरे अच्छा अपना नाम बताओ ये क्या है तुम्हारे आपने दिखाओ मुझे लाओ दिखाओ मुझे दिखाओ CID इंस्पेक्टर दया अरे दया ये तो वही वाला एंट्रेवई चल लाए तो ये है वो ये कौन सा इंटर्व्यू चल रहा है भाई कुछ नहीं वो ब्यूरो में कैंटिन खुलने वाली है ना उसके नहीं इंचार्ज है ये कैंटिंग अभी तक खुली भी नहीं और इंचार्ज भी आ गई वैसे जो जो डिशिस तुम्हें खानी है उसकी लिस्ट अभी से बनवालो तो जो चाहिए वो मिलेगा तो नहीं मिलेगा हमारी कैंटिन है फिर ठीक है आजा इंसे मिलो यह कावेरी यहाज से सी एडी जोइन कर लीगे हमें पहले सी मालूम है सर ठैंक्स कावेरी जी खाना एक्दम टेस्टी होना चाहिए हाँ खाना तो एक तेस्टी होना चाहिए कुलाब जाम रसमलाई चॉकलेट पेफट्री जी यह सब भी बीज बीज में बिल जाना तो बहुत यह अच्छा होगा शुगर थोड़ा कम रहेगा तो चलेगा मेरे डाइटिंग चल रही है तुमारी डाइटिंग मैं करोंगा प् यह पर बार मैंने बोल्स दिया तो सम्झो हो गया तुमारी अच्छी तो चोटी है ना? यह कोई कैंटीन मैंजर नी है संगे यह नई नई C.I.D. ओपिसर है कावेरी कावेरी क्या नाम है इसका प्रेडिक? कावेरी नमस्ते है हलो कावेरी हलो सर और प्लीज डूंट वरी मैं आपको वो सब लाके तूंगी आपके कुलाब चामन, रसकुलाज, चाइनीज, वटेव यूसे आवे बोलो अच्छा हाँ हाँ वो अंदर बेशो यह क्यो वो देया? सर बाहर एक लेड़ी मुझे मिलने आई है रेसेप्शन पे तो इसमें इतना परिशान होने कि क्या बात है? वो कह रही है कि मेरी बेटी को साथ ले आई है क्या रहा क्या रहा सॉरी मैंने आपको डिस्टब किया मुझे इंस्पेक्टर दया से मिलना है कहिए मैं दया हूँ जी यह बच्ची मुझे सडक पर मिली है बहुत रो रही थी इसलिए मैं इसे यहां ले आई बता भी नहीं रही है कि यह कौन है आपने बहुत अच्छा काम किया पर आपने मेरा ही नाम क्यों लिया जी मुझे इसके हाँ से यह नोट मिला है नोट? मेरे नाम का नोट? देखू पर सर मैं तो इस बच्चे को जानता भी नहीं है दया यह चक्कर क्या है पिर तुमारा ही नाम दिखा है क्या है यह एक मिल बेटा अंकल कुछ नहीं करेंगे खूल खूल लगा है खूल कविल देखू ज़र बच्ची को देखू कोई चूटबूट आई है क्या जी मैं जा सकती हूं सर यह यह बच्ची आपको कहां मिली जी यह मुझे लोखनवेला क्रॉस रोड पर बैठी मिली थी बहुत रो रही थी और मुझसे देखा नहीं गया तो मैं इसे यहां ले आई अपनी वाकी बहुत अच्छा काम किया है विवेक तरह मैडम को बाहर चुड़ा और इनके लिए कार का बंदुबस करो येस सार थैंक्यू ये यह इस तरफ सार इसे कोई छोटी मोटी सी चोट लगी है पर खून कहीं से नहीं निकला है अच्छा तो फिर ये खून आया कहां से सबसे पहले इस लड़की का नाम और पता मालूम करना पड़ेगा सार पैट्रिक्स तरफ देखो मिसिंग रिपोर्ट में किसी छोटी बच्चे की गायब होने की खबर है क्या ये सर अभी देखता हूं दया समझ में नहीं आता इसमें तुमारा ही नाम क्यों लिखा है सर्थ मुझे नहीं आम सर्य ये कई इसा तो नहीं कि ये बच्चे तुमारे घर के पास रहती हो तुम्हें पैंचानती हो ने शर मेरे घर के आजबास के सभी बच्चों को जानताूं मैं ने शर किसी भी बच्चे की बिष्ड की funktioniert कर बड़े सार रिपोर्ट नहीं लिखवाई गई है और ड्रेस्ट पे खोन लगा है लेकिन इसकी ड्रेस को देखके लगता ही अच्छे घर की है हाँ एक काम को रुकावे तुम इसे डॉक्टर के बास लिजा और इसका ब्लड टेस्ट करवा शाहिद हमें कोई रास्ता मिल जा जी कम बेबी चलो कर दो कर दो कर दो कि लड़की सिर्फ तुम को ही पैचानती है तुम भी कावेरी के साथ चलेगा पर ये बच्ची मुझे जानती कैसे हैं तो मैं भी सोच रहा हूँ दया कि ये बच्ची तुम हमें जानती कैसे हैं ये तो मैं नहीं जानता बस लेकिन एक बुरी खबर जरूर देना चाहता हूँ यार सारूं के तुम बुरी खबर किसे और देते भी क्या हो ये खबर बहुत जरूरी है अर्तों पर उगल दो ये जो खून हमें इस लड़की के कपडों में मिला है ये इस लड़की का नहीं है ये तो हमें पहले से ही मालूम है कुछ नया बता अmm के ये खून इस लड़की की मा का है क्या? अरे वाँ तारीका, तुम्हारे बाल तो एकदम सिल्क जैसे चमक रहे है वह अच्छली मैंने अपने बालों पर तेल लगा है वो होली आरी है ना, तो दिल खोल कर एंजॉय करना चाहती हूं लेकिन बालों को नहीं खराब करना चाहती तो मैंने सोचा, तेल लगा लूँ दफ्ट तारीका, वो बच्ची के जूतों में कुछ लगा हुआ था, हम उसकी बात कर रहे थे आप ये बीच में होली कहां से ले आई? सर, इस बच्ची के जूते में कुछ मिट्टी लगी हुई थी, यह देखिया जब मिट्टी जूतों में लगी, तब गीली होगी, तब him तो इतनी चिपकी है क्या मेला मिट्टी में से? यह मिट्टी नहीं है सर, यह खाद है काण्डूरखाद सर, यह नाम तो सुना हुआ लगता है फ्रेडरेक, यह किसी आदमी का नाम नहीं है ये खाद है वर्मी पोस जो मिट्टी के कीडों से बनाई जाती है और अक्सर फूलों के प्लांट्स में डाली जाती है आप देखे साड़ों के इसमें तो कीडे चल रहे है इसका मतलब ये लड़की चार या पाँच घंटे पहले किसी ऐसी जगह से हो करका आई है जहान पर ये खाती है ब़स या तो यह लड़की किसी पार्फ में से होकर कर आई है, या फिर किसी नर्सरी में से होकर कर आई है नर्सरी? हाँ, वहीं पर मिल सकती है ऐसी खाल अब यीद, यह बच्ची छोटी है, इसलिए ज्यादा दूर तक चलनी ही सकती और ये मिली है लोखंड वाला में इसका मतलब ही ये नरसरी लोखंड वाला के आसपास ही होनी चाहिए पता करो हाँ साब इस लड़की को दो रोस पहले यहां पर देखा था क्या बात है बेटी आप से किसी ने कुछ कहा ये बच्ची यहां कर क्या रहे थी? कोई था इसके साथ में और? नई साब इसके साथ कोई भी नहीं था अकेली थी ये मुझे भी बड़ा ताज्यूब लगा कि एक छोटी बच्ची यहां लरसरी में अकेली क्या कर रही यह इसके पहले कभी देखा थे यहां पर नई साब पहले तो कभी नहीं देखा ये नरसरी के अंदर आई कहां से गेट पे किसी ने रोखा नहीं था ऐसे क्या ये गेट से अंदर नहीं आई ये बच्ची गेट से अंदर नहीं आई तो फिर कहां से आई होगी बेटा क्या तुम्हें यादे तुम कहां से अंदर रही थी? वो नरसरी के पीछे की दिवार टूटी हुई है हो सकता है वो वहीं से अंदर आई हो नरसरी के पीछे की दिवार टूटी हुई है और वहां असपस कोई पॉलनी बगर आया क्या? नई साब बस्ती तो नहीं है हाँ, तोचार घर जरूर पुराने बने हुए है ओ, ये बच्ची चुप-चुप के टूटी वी दिवार से अंदर आई और वहीं से भाग गए वो सकता है कि यहीं कहीं रहती हो जे? वो हम लोग काविरी, तुम यह अंडेल करो इसक्यूजी माम, हम CID से हैं और आपने इस बेबी को कहीं देखा है यह तो दिवे है, बगल वाले घर में रहती है दयार, यह लड़की हमारे पास आती नहीं, लेकिन तुमारे पास से हटती ही नहीं लगता है यह लड़की तुम्हें पहले से जानती होगी मालू नहीं सेर, मैंने तो पहले से कभी देखा नहीं चौँ, फिर वही बात, कोई जवाब ही नहीं लड़ता है गरबढ़ है सेर, हमारे आने से तो ऐसे ही होता है तोड़ देते हैं दर्वाजा, दया, दर्वाजा तोड़ दो क्या दोड़ दो क्या हो बेगा चाबी चाबी इसका मतलब हम सही जगे पर आगे ये गर इस बच्ची का ही है सर्फ पता चल गया इस लड़की का नाम दिव्या है और ये वाला गर इसी का ऐसा ये यहीं पे रहती है दिव्या पर कोई दर्वाजा खोल कुने रहा सर कोई अंदर हाई भी के नहीं एकदम से पीछे मत देखना वहां गाड़ी में एक लड़की बेठे जो हमें बहुत देर से वाच कर रही है ये वो कौन सकती है सर्फ मालूम नहीं कौन है लेकिन दो तिन दिन से मुझे लग रहा है कि कोई हमें वाच कर रहा है ये तो भाग नहीं हाँ कोई बात नहीं पता लगा लेंगे ये है कौन दर्वाजा खुलो अभी जितने किती गंदी स्मेल है लगता है कोई कच्रे का डबा काफी दिन से ही पढ़ा है कच्रे का डबा नहीं है लाश के स्मेल है चौबिस घंडे से ज्यादा हुए आदमी को मरे हुए सर दर्वाजा अंदर से बंद है इसका मतलब मौत या तो नीन में हुई है या फिर मौत होने के बाद जो भी यहां से गया उसने दर्वाजा बंद कर लिया सर अभी मास्क लेकर आता हूँ सर अजर लिया सर लगता है स्मेल वहां से आ रही है दया सर यह सब कुछ बच्ची के सामने ठीक नहीं रहेगा ठीक है सर मैं से भार लेकर जाते हूँ यह तिविया के साथ मौरिजा मतलब क्या वाद है तुम जनते हो इसे हाँ यह मेरे कॉलिज के फेंड है मतलब यह घर मौरिजा का है कई यह लाज मौरिजा के तुनी तो नहीं तो हम लोग देख लेंगे तुम तुम बार ही जाओ पर अभीजीद मेरी बहुत अच्छी दोस्त है मेरे अभीजीद ठीक कह रहा है तुम आपसे बार बेटें है बगर दो है लेगए तो नहीं बार कर दोब दो, मौमी, वह बहुत भाले भीजीद में मौमी, तो कि वार्ट वट्से नहीं है अबाट आपन एसे कम भीज़िए सिर्णे उसे लग्ताया जंगा था जिल एक सार्ग जंग्न एक रमक रड़ा साथ, तो तेना बार हम पीड़ा कि झूर था लेखी जिसने भी एक किया है उसके इसे जनून सवार था जर किसी आदमी के दिल में इसके लिए बहुत नफरत भार बहुत भर जिए इसलिए एक दो बार नहीं इए जाला गए जाला गिए इसलिए कोई आदमी हो गा सर आप ते एसे बोल रामे का सीन बतारिया आपको इस लेडिक लेगे बिल्कुल बुरान लग रहा है थेको बहुत तो बाहर जाके फर्षगिला करो, समझी? मैं यह नहीं कहा रहा हूँ कि आसु बाहना गलत है लेकिन उसकी यह जगह नहीं है हम लोग पत्थर के नहीं लेकिन हम लोगों के आसु सूप चुके थोड़े बहुत ही बचे होंगे अभीजीत इस बात देखी तुम यह जहां भी खून बढ़ा हूँ उसमें कहीं भी खूनी के फुट्प्रिंट्स नहीं है पैरों के निशान नहीं है इसका मतलब है हमें जो सुबूर ढूनना है उसके लिए यहीं से शुरूआत करनी पड़ेगी यहीं से स्विक जर्चे करो अची तरह से जिस चीज से एक करा गया वो जरूर हमें यहीं पर ही मिलेगा जो देखो सर वो लड़की तिव्या इसकी ड्रिस पर जो खून लगा हुआ है इसका मतलब उसने अपनी माह का खून होते हुए अबीज़त कम से कम उसने अटाक होते हुए तो जरूर देखा होगा अगर सर यह और तो चिलना ही होगी तो आसपास वालों ने देखा कैसे नहीं वही तो काविरी अबीज़त अबीज़त आपकार इसवारत के नाखून चेक करो देखो नाखूनों में कुछ फसा है क्या देखो अपनी जान बशाने के लिए उसने हाथ पर तो चलाए हुए तो हो सकता है खूनी के स्किन के टुकड़े चमडी के टुकड़े उसके नाखून में फसे हुए हुए चेक करो अची तरसे कॉए कॉए फुए पाइ ज्युए पुए प्रशए कि अच्छा वा सर यहां पे नहीं है वो तो इसे बर्दाश्च नहीं कर बाता है सर अभी तो आपने कहा था कि आप सब क्या सो सोग चुके हैं मैंने यह भी कहा था कि हमारे दिल पत्थर के नहीं है सर यह पिन मिला है सर शायद इसी पेंसे मोरिसा ने ओं मेसेज लिखाओगा दिव्या को दया के पास भीजने के लिए अब जीत इतने सालों बाद एक दोश से मिलने का चांस मिला था और वो इस हाल में मिलेगी कभी सोचा नहीं था कैसे मारा कैसे कोई बिना धार का तिया रहे शायद लगता जगड़ा वगड़ा हुआ होगा वह अध बुरी तरह से मारा है मार मार के जान लिया है यह सब उसी नहीं किया है किसना है अमित नहीं है मुरिजा का हस्पेंड यह सब शादी होने के एक साल के अंदर ही उनके बीच में प्रॉब्लम चुरू हो गए थी मुरिजा ने मुझे बताया था कि उसने उस पे हाथ उठाया है मुझे बहुत कुछ सा गया था तुम पुलिस ओफिसर होगे अपने एरिया में यह मेरा घर और हजबेंट वाइफ के बीच में दखल अंदाजी करने का तुमें हब किसने दिया तुम्हारे किसमत अच्छी है कि मुरिजा ने कंप्रेंट न ही की।वरना मैं तुम्हें समझाने में टाइम बेच नहीं करता संजय ौ तो तुम मेरे ही घर में मुझे दमकारे हो अगर मैंने तुम्हारी कंप्लेंट कर दी न, तो तुम्हारी नोक्री चली जाएगी यूँ यूँ देया, देया प्लीज तुम चले जाओ, यहां सब ठीक है देया प्लीज, प्लीज तुम जाओ तुम ऐसे डर डरके इसकी हिम्मत को बढ़ा रही है, समझी? अपना ही चेहरा देखा, क्या हालत बना दिये इसने? मैंने तुम्हें फोन पर समझाया था यहां किसी को तुम्हारी एडवाइस की कोई जरूत नहीं है तुम मेरे घर से जा सकते हो और मोरी ज़र ने भी क्या कहा, सुन लिया न तुमने मैं सब समाल लोगी, प्लीज तुम चले जाओ, प्लीज दूसरे दिन कोट और लेकर मैं उसके घर पहुचा वहां देखा, घर खाली पड़ा था रात और रात उसने अपना घर बदल लिया था आस-पास मैंने पूछने के काफी कोशिश की पर किसे को कुछ मालूम नहीं था, मैं कुछ नहीं करवाया विजीत अपने ट्यूटी के चक्कर में मुरिजा को भोल गया उसने मुझे मेसेज भीजा था, शायद ये सोचके के मैं आ के उसे बचा लूँगा पर यहां पे भी मैं टाइम पर नहीं पाच्छा मम्मे उपाचले गई पोलोने अंकल, मम्मे उपाचले गई मम्मे मम्मे रोमत मम्मे मैं हुना, रोमत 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 बुरी तरे से मरा किसी फेस और बॉड़ी पर बार बार वार किया गई रो उसुर से मौत हुई है, हमmm लगता ही है सर, पत्नी के उपर अथ्याचार के गए इसके पती को दो बार फासी होनी चाःए मगर हम इतना इमोशनल नहीं हो सकते हैं तुम ही कैसे पता कि उसके पती नहीं ये किया है बयागफ होना था उसे लगता है ये काम उसके हस्बेंड नहीं किया अच्छा हुआ इसकी बेटी दिव्या नहीं सब नहीं देखा इतनी बहरमी से कोई किसी को कैसे मार सकता है पागल है क्या वो ऐसा कैसा जुनों किसी के सेर पे सवार हो चाता है कि उसे ख्याल ही नहीं था कि वो क्या कर रहा है ऐसे बहुत सारे केसे सुमें देखने को मिलेंगे कावेरी अभी तो तुम्हारी शुरुआत है CID में कई बार ऐसे जानवर सूट बूड में भी मिलते है वो क्या वा इसके हस्बें का कुछ बता चला नो सब उसे क्रेडिट कार्ट और डेबिट कार्ट दोनों नहीं चल रहे है और मोबाल फूनी बंद है दयावर वेक वहीं पर है ना इसकी घर पे जिसने भी यह किया है उसका कोई न कोई निशान तो जरूर मिलेगा वहाँ पर यह आदमी आमित जमीन के नीचे भी जाकर छुप गया ना तब भी मैं उसे ठूण निकालूँगा सर कोई न कोई क्लू तो जरूर मिलेगा हमेशा कोई तो सुराग छुपा होगा यहाँ पर यहीं पर मिलेगा और कुछ उसके बारे में इसी घर में तुमने सुना पेपर की आवास हाँ सर कपड़े में से आई थी कपड़े में से पेपर की आवास इसमें है साड़ी के फ़ाल में बचे है अरे सर ये तो आपकी न्यूस की कटिंग्स है ओ इसका मतलब है अमित के डर से मेरे न्यूस पेपर के कटिंग उसने अपने साड़ी के फॉल में चुपा के रखे थे मगर सर ये साथ में बैंक की डेपोसिट स्लिप्स दिव्या के नाम पर होम बैंक में पैसे डेपोसिट किये गये हैं मगर ये डेपोसिट स्लिप्स ऐसे चुपा के रखने का मतलब मोरिसा अपने अकॉंड में बहुत थोड़े थोड़े पैसे जमा करती थी और ये अकॉंड भी उससे अपनी बेटी के नाम पर खोला हुआ था दिव्या के नाम पर अरे यही तो है वो दिव्या इसी क दिन पहले ही उसके हस्बेंड आये थे पैसा निकालने के लिए क्या अवत यह था दिव्या के अकॉंड से उसने एक लाग रुपे निकाले अब पांचे सो रुपे बचे हैं उसे पैसे विड्रॉप किया आपको मालूम था अकॉंड बेटी के नाम से फिर भी आपने उसे लेजाने दिया देखिए सर उसके पास मॉरिषा का साइन किया हुआ चेक था मैं पेमेंट रोकता तो कैसे जब मॉरिषा ने हुद चेक साइन किया हुआ था क्या वो चैक हम देख सकते है प्लीज या शिर हेलो कुलकरणी एकाउंट नमर वन टू सेवनेट के चेक पड़ा ह होगा जो कि क्लिरेंस के लिए था जिसकी पेमेंट हो चुकी है दिव्य और मॉरिषा के नाम का चेक है लेकर आना प्लीज पर सब मॉरिषा ने चेक पर साइन किया ही क्योंगा हाँ देखिए सर यह है इस एकाउंट का पहला चेक मैंने खुछ सिगनेचर मैच किया था इते हैं खुल खुल हाँ सर शायद मॉरिषा को मार मार कर चेक पर साइन करवा लिया होगा सर पहले अपनी वाइफ का खुन किया फिर बैंक में आ गया उसके मेहनत के पैसे चुराने के लिए बहुत ही हिम्मत वला आदम है सर आपके बैंक में ये क्लोस सकिट कैमरास लगे हुए हमें उस इन के टेप चाहिए हमें देखना है कि उस इन यहां exactly हुआ क्या था एक मिट एक मिट यहां पर यहां पर रुको ज़र है हाँ यही है वो आदमी मुरिशा का हस्बेंड अमित नाम है इसका और यह अमित इस ओरत के साथ यहां आया था कुछ ठीक से देखने तो सउन करकर देखता है कि आस्ट यहां क्या कि आमित मैं यह अमिता नहीं है क्या क Eating अप मैं Khudis से मिला हूं थि-7 कि आ हमित नहीं कि विसने अमिध की शादी मुरीजा सिलवी तब सी जानता हूं मैं Amit को यहाने हो ही नहीं सकता है मतलब sir, मुरीजा का खुन उसके पती Amid नहीं किया है किसी ने पैसुं की लालच में Amid बन के उसको मार दिया और शार अगर यह अमिध नहीं है तो फर Amid है का तो समझ में नहीं आरा है इस अब क्या चाहिए और आव यह आदमी बीच में टपक पड़ा है अमितने नहीं मारा तो फेर मुरीजा का खून किसने किया होगा पहले हमें इन दोनों को धुड़ना होगा सर इस औरत के हाथ में बैग है सर उस पर क्या लिखा है ठीक तरह से दिखने रहा है सर किसी दूसरे कैमेरे की रेकॉर्डिंग देखते है सरकान केमिस्ट लगता है सर यह औरत शायद सरकान केमिस्ट की दुकान से कुछ लेके आई है सरकान केमिस्ट मतलब मतलब वो छोटा वाला केमरा जो बैंक में लगा होता है उससे इतनी अची फोटो आती है जी आई यह आपके सामने है ना देख लो ना आप इस फोटो में मेरी बैग देखकर यहां तक महुँच गए वाँ मान गए साब वाँ ओ बाई साब जदा टाइम नहीं हमारे पास साब प्लीज मैं हैनल कर सकती हो इस लेडी को पहचानते हो इस लेडी को पहचानते हो कि नहीं तुम्हारे पास सिर्फ 30 सेकंड है यह जो औरत यहां पर दो दिन पहले आई थी यह जल गई थी और इसका हाथ भी जला हुआ था और यह जो कपले पहने हुए थी ना यह फोटो वाली कपले पहने हुए थी तुम जानते हो इस औरत को नहीं साब अच्छा जब यहां आई थी तो किसी डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन वगएरा लेकर आई ठीक है हाँ लाई थी और वैसे भी साम में बिना प्रिस्क्रिप्शन के कभी किसी को दावा नहीं देता हूँ अच्छा प्रिस्क्रिप्शन देख के बताओ कि उसमें क्या लेखाता देख के बताता हूँ भी जस्ट अ मिनिट ला रहा हूँ कावेरी को देखकर तो यह आदमें तोते की तुरह बोलने लगा ऐसे सवाल पोचने के लिए इसको यह आगे रखना चाहिए मतलब अब तो हमेशा पीछे ही खड़े रहोगे है वेसे भी में कहा आगे खड़ा रहता हूँ सर फ्रेडी तो छोटे बटे कामों के लिए है डिटेक्शन तो बड़े लोग करते हैं है ना सर डॉक्टर का नाम है मोहन यह तो आपका ही लिखा हुआ प्रिस्क्रिप्शन है आपसे पढ़ा नहीं जा रहा है तेखिए ऐसी बात नहीं है पढ़ा जा रहा है बिल्कुल पढ़ा जा रहा है हम अगर आपने अपने प्रिस्क्रिप्शन पर उस अवरत का नाम नहीं लिखा है, क्यों? ची हाँ, यह गल्ती हुई है मुझसे क्या नाम किया था उस अवरत का? शायद लीला नाम था उसका लीला? ची हाँ, यही नाम मताया था उसने मुझे लेकिन सर्फ, जब वो यहाँ क्लिनिक में आई थी तो थोड़ा परिशान लग रहे थी अलाकि मैंने उससे इसका रिजन भी पूछा था कि वो कैसे जली मगर उसने कुछ ठीक ठीक जवाब नहीं दिया था तो आपने पुलिस में रिपोर्ट क्यों नहीं किया? जी, यह मुझे से गलती हुई है लेकिन सर, एक जला हुआ पेशेंट मेरे सामने था तो मैं उसका इलाज करता या उसे लेकर पुलिस स्टेशन जाता और वैसे भी, अगर उसे मुझे कुछ बताना ही था तो मेरे पूछने पर मुझे पहले ही बता चुकी होती है लेकिन सर, जब टेस्ट की रिपोर्ट मेरे सामने आई तो मैं हिल गया क्यों? क्या था रिपोर्ट? सर, जिस हाथ की स्किन को मैने टेस्ट के लिए लेब में भेजा था वहाँ से आप जानते हैं मुझे क्या मिला वहाँ से मुझे गन पावडर मिला, बारूद जली हुई जगे पे बारूद? जी हाँ, अब आपको ये तो मालूम ही है कि गन पावडर हाथ पे कम मिलता है जी हाँ, जब कोई किसे पे गोली चलाता है तो गोली में से निकल के कुछ बारूद हाथ पे रह जाता है डॉक्टर मोहन, आपको ये बात पुलिस में रिपोर्ट करनी चाहिए थी आपको मालूम है हमें कितनी तकलिफ हो रही उस आउरत को डूडने के लिए उसका एड्रेस वगड़ा होगा ना आपके पास जी हाँ, मैं देता हूँ आँ आँ सब्सक्राइब देता हूँ डॉक्टर मोहन ने ठीक है कहा था के लिला काथ पर गन पौडर लगा हुआ है और वो गन पौडर यही से आया है, सर उसे ने इसाद में को गोली मारी होगी दय कहीं है, अमित तो नहीं आँ सर, यामित हो सकता है इलाव इसके अजबे ने से मार दिया और फिर मुरिजा को पीट-पीट कर चेक पर साइन करवाया होगा तुभी लगता है, ऐसे हुआ होगा यह कोई सिर्फ एक लाख रुपे के लिए दो-दो खुन करेंगा अरे दिव्या दिव्या विवेक इसे यह क्यो लिया है बच्चों के समनी यह सब से यह मेरी बात मानी नहीं रहे यह सब दियास से मिलने की जित कर रखी है दिव्या, देखो बार जाके अंकल की साथ बेटो थोड़ी देर के लिए मैं भी आता हूँ सर ना फ्रेडिक्स प्रेडिक्स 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 आप सुम्साइब आपके लिए अश्का तो मोही गाया वसमें एक साथ दो दो लाशे अगर यह लाश अमित की है तो फिर फिर यह कौन है सर वालब दे रहे सर सर यह तो मुरीदा का पती अमित है सर क्या यह अमित हो अरे अभी तक तो हम इससे अमित समझ रहे थे लेकिन अब अमित वह हो गया तरह अगर वह अमित है तो फिर यह कौन हो सकता है पल्टो इसे माई गाड यह तो लीला का पती है यह लीला का पती है हाँ यह क्या यही तो है सर यह तो यह आदमी तो बैंक में भी था एक ही गर में दो लाशे पड़ी है सर कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कि इन दोनों ने एक दूसरे को गोली मारी है तुम्हें लगता है इसे वह होगा थै और क्या वह होगा सर देखो देखो पहले हमें पता चला कि मुरिसाखा किसी ने खून कर दिया है तो हमने सोचा कि इसके पती ने मतलब अमित ने उसका खून कर दिया मगर अमित के लाश तो यहां पड़ी है नहीं दया यह कोई एक लाख रुपे का चक्कर नहीं है यह कुछ औरी चकर है और इस सारे पहली में अभी भी एक नाम गायब है लीला Sir, लीला भाग गई और वो भी इतनी जल्दी में भाग गईगी सारे कप्ड़े ही छोड़के गई है अच्छा, और कुछ? सारे जूलरी के बॉक्सिस खा लिए जूलरी ले जाने बहुत आसान दा सर और जूलरी को बेच के पैसे भी मिल सकते है यह जूलरी हमारा आखरी सारा है वो जरूर किसे न किसी जूलर के पास जाकर यह जूलरी बेचने की कोशिश करेगी पता करो यह सार यही वो लड़की है अगर यह यहां पे आई तो फॉरेंट से आईडी को फोन करना मैं भी आसपास ही रहूंगा सर एक बुरके वाले एक जुल्डी शॉप में जा रही है मैं जा के देखती हूँ कावरी ज़र ध्यान से हमने वहाँ फोटोग्राफ दे रखे है ठीक है और ज़्यादा हंगा मानी करना यस सर तो लीला हमारी हाथ से निकल जाएगी ओकी सर यह लड़की है कौन यार यह सिबसब ठीक ही कह रहते कोई तो है जो हमारे पर निगाह रखे हुए पर इसे पता कैसे चलता है कि हम है कहा मुझे मेरी माप के ओपरेशन के लिए पैसे चाहिए बस इस जुवलेरी बच्ची है इसका कितना पैसा मिलेगा 32 रुपए पर डे हां हर रोज 32 रुपए पर हर रोज क्यूं एक साथ क्यूं नहीं अब यह तो जेलर ही बताएगा जेलर तुम कौन हो कि दिव्या हां दिव्या और मैं इसका अंकल सी आइडिंग्स पिक्टर देया यह तिव्या का अंकल कहा से आगया बीच में आ ए मुझे फसानी के कोशिश मत करना हां और अगर मुझे हाथ लगाए ना तो देखना तुम सब लोग इतना हला मचाने की जोरूत नहीं है गला बैठ जाएगा तुमारा मैं तुम सब को दिखाऊंगी तु एक अवरत पर हाट डाल रहा है दो तो फून करती हो फिर भी इतनी ही मैं तुमारी तू कौन है मैं मैं तेरी मॉसी मॉसी यह सब मेरे वज़े से हुआ है मेरे गलती से रोलो रोलो और रोलो फिर शायद सच और की तरह से बाहर निकलेगा रोलो अमित और मोरिशा मेरे बहुत अच्छे दोस्ते अमित मोरिशा को पिटता है यह बात मुझे और मेरे पते को मालूम थी फिर हमने लालच में आके एक प्लान बनाया हमने मोरिशा के साथ जबरदस्ति करके कुछ चेक्स पे साइन करवाए औ और फिर हमने खुन किया तुमने कमजोर अवरत की मजबूरी का ऐसा फायदा उठाया है तुम लोगों ने सोचा कि अमित भच जाएगा हां हमने सोचा था अमित जेल जाएगा और हमारे उपर कोई शक भी नहीं करेगा लेकिन हम जब घर से निकल रहे थे अमित वहां पहु कि मेरे पिछा आया लेकिन मैंने उसे मार दिया इसमें मेरा हाथ चल गया पूरा प्लान बरबाद हो गया मैं डर गई और वहां से भाग गई कि शुनू कि अलो हलो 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 लिल्या हलो हलो लिल्या हलो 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 तो गई चुल ली जो भाई है निài सुनु थКड़ल ऐसे हम अन्हें काम लोगे थै कोगेवेज दा। एग खंटे में हम अ मंपरगे गेपाटो न चरी मांटीर्या इसे बठायाし कि एक घंटे का कहके गई थी सतर मिनट हो गए पता नहीं कहा रह गई यह लीला कहा रह गई कि यह कहां से आग चाहिए यह मेरे सारा खेल हुझा थोतर अब कि और कि अ कि थूआ हो धो हो थे होली मुबारखोर भूली नाम्याद है यह abilities लिए ओ म्याद द्शाए कि ना कि अ कि शर्म नहीं आती है तुझे यह यह तेधी बहु है और तु और आज से कोई इसे हाथ में लगाएगा। तुम पेने, तुम्हारी बेटी है। तुमने इसके माँ को भी ऐसे ख़दम क्या था। तुमने मुझे धपड मारा। एफ है इफ हह मारिसा काओड किया है लीना और मैं दोनों ही इसे उसके पती को बैंक जाने के लिए मजबूर कर दिया, एक लाकारी र्पी लाने के लिए जैसे वह बैंक से वापस आया, हम दोने मिलकर उसे मा कादे कर सके गत्तिक जाता है तुम्हें यहीं पर कोली मार दो कैसे लोग हो तुम जब चाप पत्ली को मार दिया जब चाप पती को भी मार दिया वो आदमी कौन था जिसकी लाश हमें वहाँ घर में मिली हमने जिससे अमित समझा उसने तुमारे कपड़े पहने हो थे वो वो एक ड्रग एडिक्ट था मुझे रास्ते में किसी कौने में विचारा तो मारा गया अब तेरा क्या होगाम होगा क्या दोनों को या तो प्वासी होगी यह पिलिक्ट नहीं सरज 0 01 थीच शेयुल मेरे बेटीएटी मेरे तेमने मिच्चा ले मुझे भचा लो रुख जो कौन हो तुम मैं नई सी एडी ओफिसर हूँ सर करी दो करी दो कि इन शूबना का इडन दो और स्वच्वेन्त को सुख्यार करी दो प्रोषु लिंखते दिए कि अइसरे सके विदियोन कि दो और स्वच्वेंध। कि मैं आपको जुखे चुखे जआए कौन हरने दो